हेलो एवरीवन, कैरी का पना। हम कैरी के पने की रेसिपी लाए हैं। कैरी का पना गर्मियों में ज़रूर पीना चाहिए क्योंकि ये हेल्थ के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। कैरी का पना बन भी जल्दी जाता है। ये 400 ग्राम हमने कैरी ली है, इनको धो के रख लिया हमने और अब हम इनको छीलेंगे। और इस तरह से छीलना है कि जो इसमें छिलका है थोड़ा मोटा छीलेंगे, जिससे कि उसमें हरापन जो रहता है, थोड़ा बारीक छीलेंगे तो हरापन रहेगा। तो हम मोटा मोटा छील रहे हैं। इस तरह से हम कैरी को छीलते जा रहे हैं। और गर्मियों में हीट वेव चलती है, लू चलती है और उसमें बहुत ज़रूरी है पीना। ये हमने कैरी छील के रख ली है तीनों और इनको हम कुकर में डाल रहे हैं बॉईल करने के लिए। ये और जितनी हमने कैरी ली है, डूब जाए कैरी, इतना पानी लेना है। तो दो गिलास करीब हम पानी डाल रहे हैं, जिससे कैरी अच्छी तरह से डूब जाएंगी। और बिल्कुल जैसे ही सीटी आएगी और वैसे ही एक सीटी आएगी और हम एकदम उतार लेंगे। कैरी गलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। एक सीटी आ चुकी, हमने स्टीम भी निकाल ली है और कुकर को खोल रहे हैं और कैरी बिल्कुल बॉईल हो चुकी हैं। आप हमारे चैनल Veggie India पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। ये हमने छन्नी रख ली है और कैरी को हम इस तरह से छान लेंगे, पानी अलग हो जाएगा और कैरी अलग हो जाएगी। इस तरह से हमने छान लिया है। और गर्मियों में तो लू में बहुत फ़ायदा करता है कैरी का पना। इस तरह से निकाल लिया और ठंडा कर लिया है इनको बिल्कुल, तभी इनका जो गूदा है वो निकालेंगे, गूदा ही बोलते हैं। तो ये ठंडी कर ली, ऊपर से थोड़ा सा पानी डाल लिया था और ठंडी हो चुकी है। और इस तरह से चक्कू से इनके पल्प को निकाल रहे हैं, गूदे को निकाल रहे हैं काट के, और गुठली में से अलग कर लेंगे। और ये सारी जो कैरियाँ हैं हमने उनको काट लिया है और गुठली को अलग रखते जा रहे हैं। गुठली ये हमने अलग रख दी है और सारा गूदा निकाल के रख लिया है। अब इनको हम पीसेंगे। हाथ से भी मसल के बना सकते हैं, लेकिन पीस के ज़्यादा अच्छा रहता है। और ये हम हटा लिया इनको एक तरफ, बस इसमें जार में डालेंगे और जल्दी पिस जाएगा। ये जार में डाल रहे हैं पीसने के लिए। आप कैरी के पने की रेसिपी को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स का इंतज़ार हमको रहेगा कि जो आप कमेंट्स करते हैं तो बड़ा ही खुशी मिलती है हमको। और ये दो चम्मच हमने टेबल स्पून शक्कर डाल ली है। शक्कर आप और भी डाल सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। और एक चम्मच काला नमक डाला है और इसी तरह से रेगुलर नमक नमक एक चम्मच डाल लिया है। तो मीठा भी हो जाएगा और नमकीन भी हो जाएगा। और ये पुदीने की पत्ती बहुत ज़रूरी है इसमें डालने के लिए, इसलिए बहुत फ़ायदा करती हैं कैरी के पन्ने में पुदीने की पत्तियां जो डालते हैं। और इस तरह से हम पीस लेंगे इनको, बिल्कुल अच्छी तरह से हमने पीस लिया है, पीस के तैयार कर लिया है। और ये देखिए खोल के हम देख रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट पिस गए, पिस चुका है। अब इसको एक डोंगे में हम निकालते हैं।
कैरी का पना जो है, अगर लू लग जाए तो दिन में तीन बार एक एक कप करके पीजिए, बहुत फ़ायदा करता है, लू भी भग जाएगी डर के मारे। और ये हमने डोंगे में निकाल लिया, एक गिलास पानी डाल लिया है। एक टीस्पून भुना जीरा पाउडर डाल रहे हैं, ये हमने डाल दिया है और इसको मिला लेंगे अच्छी तरह से। इसको छानना नहीं है, इसमें जो रेशे रहते हैं, फाइबर रहते हैं, वो बहुत फ़ायदा करते हैं। और बीच में थोड़ा सा एक आध गूदा भी बचा हुआ है तो वो भी बहुत फ़ायदा करता है। इस तरह से हमने जीरे पाउडर को अच्छी तरह से मिला लिया है, बहुत ही अच्छा बना है। और थोड़ा पानी और डाल लिया है कि थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, आप चाहें तो डालें नहीं डालें, लेकिन हमने इसे और थोड़ा पतला कर लिया है और ग्लास में हम सर्व कर रहे हैं पीने के लिए, जो हमें गर्मी में लू से बचाता है, फ़ायदा करता है। पीना बहुत ज़रूरी है गर्मियों में, आप बनाइए और पीजिए। कैरी का पना जो है, अगर लू लग जाए तो दिन में तीन बार एक एक कप करके पीजिए, बहुत फ़ायदा करता है, लू भी भग जाएगी डर के मारे। कैरी का पना गर्मियों में ज़रूर पीना चाहिए क्योंकि ये हेल्थ के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। कैरी का पना बन भी जल्दी जाता है और गर्मियों में हीट वेव चलती है, लू चलती है और उसमें बहुत ज़रूरी है पीना। ये आप कैरी के पन्ने की रेसिपी को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स का इंतज़ार हमको रहेगा कि जो आप कमेंट्स करते हैं तो बड़ा ही खुशी मिलती है हमको। कैरी का पना गर्मियों में ज़रूर पीना चाहिए।